दो देखिए, कह रहा है किसी फैक्ट्री के पचास श्रमिकों के दैनिक मजदूरी के निम्नलिखित बंटन पर विचार कीजिए। यहाँ देखिए, ये दिया हुआ है, मजदूरी दी है, दैनिक मजदूरी दिया है रुपया में और श्रमिकों की संख्या दी हुई है, ठीक है। तो कह रहा है कि एक उपयुक्त विधि का प्रयोग करते हुए इस फैक्ट्री के श्रमिकों का की माध्य दैनिक मजदूरी ज्ञात की। इसमें भी आपको माध्य ही निकालना है, ठीक है। तो माध्य निकालने के लिए देखिए इसमें थोड़े बड़े बड़े अंक हैं, तो हम लोग ना यहाँ पे पग विचलन विधि का प्रयोग करते हैं, ठीक है। देखिएगा कितना आसान हो जाएगा पग विचलन विधि, तो बेहतर रहता है, बड़ा अंक रहेगा ना तो पग विचलन विधि बहुत बेहतर रहेगा इसके लिए। देखिए यहाँ पे समझिएगा किस तरह से, पहले तो चार्ट इसको बना लेते हैं, ठीक है, फिर आगे बढ़ा जाएगा। तो इसमें कितने बॉक्सेस चाहिए आपको? छः चाहिए कम से कम, दो दो चार, ठीक है, और ये आपका दो छः, क्लियर है। चलिए आगे देखते हैं इसमें, ठीक है। अब सबसे पहले यहाँ दैनिक मजदूरी, तो यहाँ देखिए हमारे पास जगह कम है तो इसको क्लास इंटरवल लिख देते हैं। आप चाहे तो यहाँ दैनिक मजदूरी लिख सकते थे रुपया में, ठीक है। श्रमिकों की संख्या को हम यहाँ एफ आई से सूचित कर दें, जगह कम होने की वजह से, ठीक है। और इसको लिखते हैं सौ से एक सौ बीस, एक सौ बीस से एक सौ चालीस, एक सौ चालीस से एक सौ साठ, एक सौ साठ से एक सौ अस्सी, ठीक है, और ये फिर आपका एक सौ अस्सी से दो सौ, इन्हें दिया है। इसका एफ आई दिया है बारह, चौदह, आठ, छः, दस, ठीक है। एक्स आई निकालिए, तो एक्स आई इसके बीच का ना, यानी जोड़ के दो से भाग करिए तो 220 हो जाएगा, जोड़ेंगे तो दो से भाग करेंगे तो 110। या सिंपल भी दिख रहा है इसके बीच में 110, यहाँ कितना दिख रहा है इसके बीच में 130, 150, 170, 190, यही ना होगा। चलिए अब आपको यहाँ निकालना होगा डी आई, तो उसके लिए बताया ही है X I minus A, X I minus A. तो यहाँ ए किसको मानिएगा, तो एक्स आई के मध्य का मान यही होगा ए, ये आपका ए हो जाएगा डेढ़ सौ, ए बराबर डेढ़ सौ, ठीक है। यानी कि 110 में से डेढ़ सौ घटा देंगे, माइनस का चालीस, अच्छा 130 में से डेढ़ सौ घटा देंगे तो माइनस का बीस, जीरो, फिर 170 में से डेढ़ सौ घटा देंगे, एक्स आई माइनस ए करना है ना, तो आपका बीस, फिर नब्बे में से डेढ़ सौ घटा देंगे तो फिर आपका चालीस, ठीक है। अब क्या निकालना होगा, तो अब निकालेंगे यू आई, तो उसके लिए फॉर्मूला आपको बताया है ना कि एक्स आई माइनस ए बटा में एच, तो एच का मान क्या होगा, तो इसका वर्ग माप या वर्ग लंबाई कितना है आपका बीस है ना, बीस बीस का अंतर है, उच्च सीमा माइनस निम्न सीमा, देख रहे हैं ना बीस बीस का अंतर है। चलिए अब देखिए, तो यानी कि बीस द्वारा इसको विभाजित करना होगा, तो माइनस चालीस में बीस से भाग करेंगे माइनस का दो, माइनस का एक, ज़ीरो, एक, दो, ठीक है? अब आपको पता है क्या करना है, एफ़ आई यू आई. देखिए कितना आसान रहा यहाँ गुना करना, ठीक है? अगर आप एफ़ आई एक्स आई निकालते, मतलब अगर प्रत्यक्ष विधि से बनाते तो गुना करना पड़ता लंबा लंबा, देख रहे हैं ना? और इससे बना रहे हैं तो देखिए कितना एफ़ आई यू आई, यानी देखिए देखिए यहाँ पे एफ़ आई बारह है, बारह में माइनस दो से तो माइनस का चौबीस, देखिए तो कितना सिंपली गुना हो जा रहा है। चौदह में माइनस एक से तो माइनस का चौदह, आठ में ज़ीरो से तो ज़ीरो, है कि नहीं? अच्छा फिर आपका देखिए छः में एक से तो छः कम छः, और दस में दो से तो दस दूना बीस। तो इस तरह गुना करना आसान हो जाता है, इसीलिए हम लोग इस विधि का प्रयोग करते हैं। चलिए यहाँ लिखेंगे कुल टोटल। चलिए तो इसको जोड़ना होगा ना, सिग्मा एफ़ आई, तो ये तो दिख रहा है ऊपर का पचास श्रमिकों का है, ये जोड़िएगा तो एकदम पचास आना ही है, आप जोड़ के देख सकते हैं, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। चलिए यहाँ ये इसको जोड़ेंगे तो ये आपका sigma F I U I होगा ना, एफ़ आई यू आई. चलिए इसको जोड़ लेते हैं। तो जोड़ने के लिए कैसे, तो ये छब्बीस हो जाएगा प्लस का, और माइनस का कितना हो जाएगा, ये दोनों जोड़िएगा तो तो ये माइनस का हो जाएगा आपका कितना, चार दूना आठ, अड़तीस हो जाएगा क्या, चलिए अड़तीस हो जाएगा, तो यहाँ घट जाएगा तो कितना जाएगा, माइनस का बारह, सिग्मा एफ़ आई यू आई कितना गया, माइनस का बारह। अब यहाँ फॉर्मूला लगाते हैं, तो आप लगाने हैं पग विचलन विधि, तो उसका फॉर्मूला होता है माध्य बराबर, माध्य बराबर A plus sigma F I U I बटा में सिग्मा एफ़ आई गुना में एच, यही ना। चलिए तो ए का मान कितना है, तो ए का मान है डेढ़ सौ plus sigma F I U I minus का बारह बटा में इसका मान पचास और एच का मान है आपका बीस। इसको एक जीरो से एक जीरो काटिए तो डेढ़ सौ प्लस माइनस बारह दूना चौबीस बटा में पाँच, यानी कि डेढ़ सौ माइनस इसको पॉइंट में कर दीजिए तो पंचों का बीस, फोर पॉइंट एट हो जाएगा। चलिए इसमें से इसको घटा देंगे तो कितना आएगा घटाने पे, तो ये आपका आ जाएगा one forty five, one forty five point two zero, ठीक है, समझ रहे ना, one forty five point two zero rupees आ जाएगा, ठीक है। रुपया में इसलिए एक और जीरो लगाए हैं। चलिए अगला।